फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं family Brassicaceae के बारे में। इंपॉर्टेंट फैमिली है, हम सबके घरों में पाए जाते हैं इसके सदस्य। जाड़ों के दिनों में तो मोस्टली इसके सदस्य हमारे घरों में, आसपास के खेतों में दिखते ही हैं। family Brassicaceae को पहले क्रूसीफेरी फैमिली कहा जाता था, लेकिन जब से शुरुआत हुई स्पेसिफिक एंडिंग्स की, किसी भी फैमिली के लास्ट में एक स्पेसिफिक एंडिंग देने की जो कि एसी था, ठीक है, तब से क्रूसीफेरी फैमिली का नाम बदल के brassicaceae कह दिया, कर दिया गया। brassicaceae इसलिए क्योंकि यह जो पूरी फैमिली है इसे मोस्टली mustard family कहा जाता है, और mustard family में जो इसके सदस्य हैं वो अधिकतर क्या है, ब्रैसिका से जुड़े हुए हैं। तो ब्रैसिका की फैमिली है इसलिए इसे brassicaceae फैमिली कहा जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट फैमिली है यह एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो देख लेते हैं इसकी खास बातें क्या हैं और क्या-क्या इससे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो चलिए, और हम कैसे इसके floral formula और फ्लोरल डायग्राम को जानेंगे और कैसे बना सकते हैं कभी भी, हम ये सब कुछ यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए देखते हैं हम family Brassicaceae के बारे में। अगर इसकी बात करें तो इसकी जेनेरा और स्पेसीज 350 इसके जेनेरा हैं और 3000 के करीब इसके स्पेसीज पाए जाते हैं। यहाँ पर गलती से जनरल लिखा हुआ है, ठीक है। तो जेनेरा और स्पीसीज की संख्या भारत में है वह है 50 और 140, ठीक है। इसके बाद इसकी डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें कहाँ पर पाए जाते हैं, तो यह नॉर्थ टेम्परेट जोन के कोल्डर पार्ट में पाए जाते हैं। और इनकी बात करें सबसे खास खास इनकी बातें क्या है, तो सबसे खास बात जो इन प्लांट्स में होती है वो ये है कि ये मोस्टली इन प्लांट्स में ऑर्डरस वाटरी जूस पाया जाता है। ऑर्डरस वाटरी जूस यानी जब भी आप किसी सरसों के पौधे को देखिए, उसे अगर आप हाथों से दबाइए ना तो उसमें से आपको पानी जैसा कुछ दिखाई देगा, ठीक है। ठीक है, जैसे मूली की पत्तियों को कभी हाथों से दबाइए तो आपको उसमें से ढेर सा पानी जैसा दिखाई देगा। तो इसमें मोस्टली इसके पौधों में क्या होता है कि ऑर्डर्स वाटरी जूस पाया जाता है। इसकी अगर बात करें रूट की तो रूट होती है टैप रूट, ठीक है। और यही टैप रूट इसमें कभी-कभी क्या होता है, स्टोरेज, फूड स्टोरेज होता है और इसकी वजह से फ्लैसी हो जाती है, जैसे कि मूली हो गया, सलजम हो गया, ठीक। इसके साथ ही इनकी बात करें इनके अंदर, ठीक है, ऑयल सिक्रेटिंग ग्लैंड्स पाए जाते हैं। कैसे ग्लैंड्स? ऑयल सिक्रेटिंग ग्लैंड्स पाए जाते हैं। और इसमें जो एंजाइम होता है उस एंजाइम का नाम है मायरोसिन एंजाइम, जो brassicaceae फैमिली की खास बात होती है, तो वही आपको याद रखना है। इसके बाद इनके स्टेम की बात करें तो स्टेम इसमें यूनिसेलुलर हेयर से कवर्ड होते हैं, मतलब कि जो स्टेम होता है काफ़ी रूखा आपको लग सकता है क्योंकि चारों तरफ इसमें हेयर पाए जाते हैं, बाल पाए जाते हैं।
ठीक है। इसके बाद इसकी पत्तियों की बात करें तो जब पत्तियां निकलती हैं तो वो रोसेट के फॉर्म में होती हैं, ठीक है, रेडिकल रोसेट के फॉर्म में होती है, जैसे मतलब एक घेरे में पाई जाती हैं सारी पत्तियां, ऐसे आपको दिखाई दे रही हैं यहाँ पे मूली की पत्तियां घेरे में पाई जाती हैं। ठीक ऐसे ही जब सरसों का पौधा नया नया निकलता है तो आप देखेंगे पत्तियाँ चारों तरफ उसमें पाई जाती हैं, ठीक। जब तना बाद में लंबा हो जाता है तो फिर ये पत्तियाँ दूर दूर हो जाती हैं, तो ये पत्तियाँ कैसी होती हैं, रेडिकल रोसेट के फॉर्म में होती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं इनके inflorescence की। inflorescence की अगर हम बात करें तो देखिए ये पौधों में रेसीम या कोरिम्बोज रेसीम पाया जाता है, ठीक है, रेसीम या कोरिम्बोज रेसीम। अब यहाँ का मतलब ये हो गया कि यह लगातार बढ़ते रहते हैं, ठीक है। रेसीम या कोरिम्बोज रेसीम का मतलब क्या है, इनकी जो ग्रोथ होती है वो लगातार इनके फूलों की ग्रोथ होती रहती है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इजली, रुक जाइए एक सेकंड, हम्म, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ बाहरी जो फूल हैं, ठीक है, जो बाहर के फ्लावर हैं वे लंबे हैं, ठीक है, बाहर के फ्लावर लंबे हैं और बीच में अभी सिर्फ कली निकली हुई है, ठीक है। यहाँ भी आप देख सकते हैं, यहाँ नीचे वाले फ्लावर्स क्या हो गए हैं, इनमें बड्स बनते जा रहे हैं, यहाँ ऊपर के फ्लावर, ठीक है, यहाँ पर नए फ्लावर हैं, यहाँ फ्लावर्स पुराने हैं, यहाँ पर ऊपर नए हैं। तो इसका मतलब होता है कि जो रेसीम फ्लावर होते हैं या असीमाच जिसे कहते हैं, इनमें लगातार ग्रोथ होती रहती है, ठीक है। तो एक क्या होते हैं, कोरिम्ब या, अ, अ, कोरिम्बोज रेसीम इनमें पाया जाता है, ठीक है। अब कोरिम्बोज रेसीम का मतलब क्या है, रेसीम का मतलब तो ये हो गया कि लगातार ग्रोथ हो रही है। कोरिम्बोज रेसीम का मतलब क्या है कि इसमें पेडिकल पाया जाता है, ठीक है, डिफरेंट लेंथ के पेडिकल पाए जाते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ आप देख रहे हैं, <clears throat> एक सेकेंड, यहाँ देखिए, यहाँ का जो पेडिकल है, ठीक है, इसकी लंबाई और यहाँ ऊपर वाले पेडिकल की लंबाई देखिए, नीचे वाले जितने पेडिकल हैं उनकी लंबाई ज़्यादा है, ऊपर पेडिकल की लंबाई कम है। क्यों कम है कि ये इन मतलब इनकी डिफरेंट लेंथ होती है, इन जो पेडिकल्स होते हैं इनकी लेंथ डिफरेंट होती है, यह बाद में बढ़ते जाएंगे। इसी वजह से यहाँ पर सभी फ्लावर एक बंच में आपको दिखाई दे रहे हैं, एक गुच्छे में आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलग अलग डिफरेंट जो लेंथ है पेडिकल की, वो फ्लावर्स को एक बराबर कर दे रही है। जैसे यहाँ पर एकदम छोटे छोटे जो फ्लावर्स हैं उनमें देखिए, यहाँ पर अभी पेडिकल बहुत ही छोटा है, जबकि नीचे वाले फ्लावर्स जो हैं उनमें पेडिकल लंबा है, ठीक है। तो इसलिए आपको ये समझ में आ गया होगा कि inflorescence कैसा होता है, रेसीमोज होता है, रेसीम होता है, ठीक है, या कोरिम्बोज रेसीम होता है, ठीक। आ गया समझ में? आगे बढ़े, आगे देखते हैं फ्लावर्स के बारे में। इनके जो फ्लावर्स होते हैं, अब यहाँ से बहुत ध्यान से आपको देखने की ज़रूरत है, इस वजह से क्योंकि जब आप floral formula बनाते हैं तो वो floral formula आपको यहीं से बनता है, ठीक है, फ्लावर से ही। तो यहाँ आपको बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत है।
कैसे होते हैं फ्लावर्स, ये समझिए आप। ई ब्रैक्टिएट होते हैं यानी असहपत्री। यहाँ पर फ्लावर्स के नीचे आपको कहीं भी कोई लीफ दिख रही है, कोई लीफ जैसी संरचना नहीं दिख रही है ना। तो जब लीफ जैसी संरचना होती है तो वो ब्रैक्टिएट होते हैं, और जहाँ लीफ जैसी संरचना नहीं होती है वो ई ब्रैक्टिएट होते हैं, ठीक है। तो ये सभी फ्लावर्स ऐसे होते हैं जिसमें फूल के नीचे कोई भी लीफ जैसी संरचना नहीं पाई जाती है, ठीक है, लीफलेट नहीं पाए जाते हैं, तो इसीलिए हम क्या कहते हैं इनको, ई ब्रैक्टिएट कहते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरी चीज़, यहाँ पर जो फूल हैं उसके नीचे आप देख रहे हो पेडिकल लगे हुए हैं, ठीक है। फूल के नीचे क्या हुआ है, पेडिकल लगे हुए हैं, पुष्प वृंत जिसे कहते हैं। तो इसलिए ये कैसे होते हैं, पेडिसेलेट होते हैं, ठीक है। उसके बाद तीसरे, इसमें एंड्रोएसियम और गाइनोएशियम दोनों ही पाए जाते हैं, तो ये कैसे हो गए, बाइसेक्सुअल हो गए, ओके। अगर हम कहें कि मदर एक्सिस से किसी एक पोजीशन से अगर हम इनको कट करें तो हम एक बराबर भागों में इन्हें कई बार कट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या हो गया, एक्टिनोमार्फिक या त्रिज्या सम्मित हो गया। लेकिन कुछ ऐसे भी पौधे हैं जे जिसमें ये जाइगोमार्फिक होते हैं, ठीक है। जैसे जाइगोमार्फिक के जो होते हैं वो होते हैं candytuft में। ये वाला पौधा जो ऊपर देख रहे हो ना, ये candytuft है। candytuft या इसे चांदनी भी कहा जाता है, इसको सजावट के रूप में इसका यूज किया जाता है, ठीक। तो विंटर हर्ब होता है, जाड़ों में इसका यूज होता है, काफ़ी दिनों तक इसके फ्लावर रहते हैं, इसलिए सजावट के रूप में यूज किया जाता है। तो इसको इसे जाइगोमार्फिक होता है। तो यह एक अपवाद है कि जाइगोमार्फिक कौन होता है, candytuft. बाकी सभी क्या होते हैं, एक्टिनोमार्फिक या त्रिज्या सम्मित बाकी सभी होते हैं, ठीक है। इसके बाद ये सभी हाइपोगाइनस होते हैं। हाइपोगाइनस का मतलब क्या होता है कि जो ओवरी है वो कैसी है, सुपेरियर है। और सुपेरियर ओवरी का मतलब क्या हुआ, सुपेरियर ओवरी का मतलब है जो कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोएसियम हैं, ये सभी गाइनोएसियम के नीचे होते हैं। कहाँ पे होते हैं, मतलब ओवरी के नीचे एंड्रोएसियम, कैलिक्स और कोरोला पाए जाते हैं, ओके। ये इसका मतलब हो गया हाइपोगाइनस या सुपेरियर ओवरी का। नेक्स्ट है टेट्रामेरस। टेट्रामेरस होते हैं। टेट्रामेरस मतलब क्या होता है, इनके जो कैलिक्स हैं या कोरोला हैं यह चार के गुणज के रूप में होते हैं। मतलब जो सेपल या पेटल पाए जाएंगे उनकी संख्या या तो चार होगी या चार का गुणक आठ होगी, बारह होगी, सोलह होगी, ठीक। समझ में आ रहा है आपको कि टेट्रामेरस का मतलब क्या, चार, चार के गुणक के रूप में होते हैं। इसके बाद ये होता है कंप्लीट फ्लावर। कंप्लीट फ्लावर का मतलब क्या हो गया, जिसमें कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोएशियम, गाइनोएशियम सब के सब पाए जाएं तो उसे क्या कहते हैं, कंप्लीट फ्लावर कहते हैं। अब यहाँ से आपको समझ में आ गया। जब हम floral formula बनाते हैं तो उन्हें हमें वहाँ पर कम से कम सात टॉपिक्स की ज़रूरत होती है, ठीक है, सात। उसमें सबसे पहला होता है कि ये ब्रैक्टिएट है या ई ब्रैक्टिएट है। तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि यह ई ब्रैक्टिएट है। हम यहीं से आपको सिखा रहे हैं कैसे floral formula आप इसका बना सकते हैं। तो यहीं से आपको क्या पता चल गया, ये ई ब्रैक्टिएट है। दूसरी चीज़ हमें उसमें जो देखनी होती है वो ये देखनी होती है कि यह एक्टिनोमार्फिक है या जाइगोमार्फिक है। तो ई ब्रैक्टिएट होता है और साथ में एक्टिनोमार्फिक होता है, ठीक। सिर्फ एक candytuft है, ठीक, candytuft या चांदनी जिसे कहते हैं, वह कैसा होता है, जाइगोमार्फिक होता है। उसके बाद तीसरी चीज़ हमें देखनी होती है कि वह बाइसेक्सुअल है या यूनिसेक्सुअल है। तो ये कैसा हो गया, बाइसेक्सुअल प्लांट हो गया, ठीक है। अब हम बाकी तीन चीज़ें तो हमें यहाँ से इन्फ्लोरेंस के फ्लावर से पता चल गई, ठीक है। अब बाकी हमें कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोएशियम और गाइनोएशियम से बाकी चार चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ तीन चीज़ें आपको पता चल गई ना, ई ब्रैक्टिएट, एक्टिनोमार्फिक और बाइसेक्सुअल, ठीक है। ये है एक्टिनोमार्फिक का साइन, याद रखिएगा। और बाइसेक्सुअल का जो साइन है वो क्या है, ये रहा बाइसेक्सुअल का साइन, ठीक। तो और यहाँ ई ब्रैक्टिएट को ई बी आर लिखते हैं, समझ में आ गया। तो तीन साइन हमें मिल चुके हैं, बाकी चार साइन हमें आगे मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कैलिक्स की। बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज हमने जैसा कहा कि यह टेट्रामेरस होते हैं, तो यानी चार के गुणक के रूप में होते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कैलिक्स को। सबसे पहले कैलिक्स में चार सेपल पाए जाते हैं और दो और दो के फॉर्म में होते हैं। दो और दो का फॉर्म मतलब ये हुआ कि दो बाहर हैं और दो उसके भीतर हैं, मतलब दो बाहर हैं, दो उसके भीतर हैं, ठीक है। एक यहाँ है, यहाँ है दूसरा, और तीसरा चौथा यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो ये फोर सेपल्स है, टू और टू के फॉर्म है, मतलब कि दो रोल बन रहे हैं इसके, ठीक है। अब देखते हैं पॉलीसेपलस होता है, मतलब कि जितने भी सेपल हैं एक दूसरे से अलग है। देख रहे हो यहाँ पर बीच में गैप है, यहाँ पर देखो ये फ्लावर्स में बीच में जो सेपल्स हैं यहाँ पर एक दूसरे से अलग हैं सब के सब, ठीक है। इसलिए इनको क्या कहेंगे, पॉलीसेपलस कहते हैं। आगे देखते हैं कोरोला की बात करते हैं। तो अब आपको कैलिक्स पता चल गया। कैलिक्स का जो साइन था, कैलिक्स का जो साइन होता है वो क्या होता है, के होता है। एक सेकेंड, कैलिक्स का साइन क्या होता है, के होता है। और के कैसे है, टू प्लस टू के फॉर्म में, मतलब दो रोल में है, एक में नहीं है। यहाँ पर दो बाहर हैं, दो भीतर हैं, ठीक है। तो ये कैलिक्स है। आगे बढ़ते हैं, कोरोला की बात करते हैं। तो कोरोला देखिए आप, इसमें जो फोर पेटल पाए जाते हैं, फोर पेटल कितने हैं, फोर हैं। पॉलीपेटलस है, यानी कि ये चारों पेटल अलग अलग हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं, ठीक है। क्रूसीफॉर्म में है, एक्स शेप्ड में है, इसीलिए इसको हम क्या कहते थे, क्रूसीफेरी फैमिली कहते थे। इसके बाद वेलवेट एस्टाइवेशन इसमें पाया जाता है। वेलवेट एस्टाइवेशन का मतलब है कि पेटल्स एक दूसरे से जुड़े तो होते हैं, लेकिन एक दूसरे को कभी भी ओवरलैप नहीं करते हैं। एंड्रोएशियम में क्या हो गया, सिक्स स्टेमन्स होते हैं, ठीक है, पॉलीएंड्रस होता है। सिक्स स्टेमन्स होते हैं और स्टेमन की संख्या छः होती है, दो छोटे चार बड़े, छोटे वाले बाहर हैं और चार जो बड़े हैं वो भीतर हैं, ठीक है। तो ये कैसे हो गया, टू प्लस फोर, इनको टेट्राडाइनेमस कहते हैं। टू प्लस फोर की कंडीशन होती है इनमें। और इनकी बात करें सिक्स स्टेमन है और पॉलीएंड्रस है, मतलब सबके सब एक दूसरे से अलग हैं, जितने भी जो स्टेमन है वे एक दूसरे से अलग हैं, तो इसलिए क्या हो गए, पॉलीएंड्रस हो गए। इसके बाद एंथर की बात करें तो जो इसके एंथर हैं वे कैसे होते हैं, डाईथिकस होते हैं। डाईथिकस का मतलब हो गया इसमें दो लोब होते हैं, मतलब जो एंथर हैं उसमें दो लोब हैं, यानी एक लोब जो होगा उसमें दो पॉलन चैम्बर होंगे। तो इस तरह से डाईथिकस एंथर में चार पॉलन चैम्बर पाए जाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ है एंट्रॉर्स। इंट्रॉर्स का मतलब है कि जो एंथर जब डेसिंग होती है, मतलब जब एंथर खुलता है तो फूल के अंदर की तरफ खुलता है, ठीक है। नेक्स्ट है गाइनोएसियम। गाइनोएसियम बाइकार्पेलरी होता है। बाइकार्पेलरी का मतलब है जो कार्पेल होता है वह गाइनोएसियम का यूनिट होता है, ठीक है। तो बाइकार्पेलरी मतलब दो कार्पेल पाए जाते हैं, ठीक है, और वो दोनों ही कार्पेल एक दूसरे से जुड़े होते हैं, इसलिए क्या होता है, सिन कार्पस होता है, ठीक है। इसकी ओवरी सुपेरियर होती है, यानी कि जो एंड्रोएसियम है, कैलिक्स है, कोरोला है, वह गाइनो, गाइनोएसियम के नीचे या ओवरी के नीचे पाया जाता है। अब देखिए यूनिलॉक्यूलर ये होता है, कब होता है, जब पहली फली इसकी लगती है, जो पहले जो फली लगती है वो उसमें सिर्फ एक ही भाग होता है, ठीक है। लेकिन जब ये मैच्योर होते हैं ना तो उसमें एक फॉल्स सेप्टम पाया जाता है, फॉल्स सेप्टम का निर्माण हो जाता है, इसीलिए इसे हम रेप्लम कहते हैं, फॉल्स सेप्टम को हम रेप्लम कहते हैं। तो ये जब बन जाता है तो फिर ये क्या हो जाते हैं, बाईलॉक्यूलर हो जाते हैं, ठीक है। तो पहले ये यूनिलॉक्यूलर होते हैं। पैरिएटल प्लेसेंटस का मतलब होता है कि जो भित्ति होती है उस भित्ति से ये सभी बीज लगे होते हैं, ठीक है। भित्ति लग्न बीजांडन्यास होता है, तो सभी बीज जो होते हैं वो लगे होते हैं भित्ति से, ठीक है। तो ये पैरिएटल प्लेसेंटस होता है और यूनिलॉक्यूलर है, लेकिन मैच्योर होने के बाद एक ऐसा होता है बाइलॉक्यूलर हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें फॉल्स सेप्टम पाया जाता है, जिसे हम स्यूडो सेप्टम कहते हैं। तो स्यूडो सेप्टम या रेप्लम जिसे कहते हैं वो पाया जाता है, फॉर्मेशन होता है इसका, ठीक। इसके बाद इसकी ओव्यूल यानी जो बीज होते हैं उनकी संख्या बहुत ही ज़्यादा होती है। स्टाइल इसकी छोटी होती है, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर छोटी सी स्टाइल है। जो स्टिग्मा होता है वो सिंपल होता है या फिर बिफिड होता है, ठीक। यहाँ यहाँ से अगर हम floral formula बनाएं तो गाइनोएसियम कैसा होता है, बाइकार्पेलरी होता है, और इसे हम ब्रैकेट में रखेंगे क्योंकि यह सिन कार्पस होता है, ठीक है। ओवरी सुपेरियर होती है, इसलिए हम इसके नीचे क्या लगाएंगे, एक इसे अंडरलाइन कर देंगे, ओके।
नेक्स्ट बात करें इसके फ्रूट की, तो फ्रूट इसके सिलिक्युआ या सिलिक्यूला होते हैं। सिलिक्युआ यानी ड्राई डेहिसेंट फ्रूट, यानी कैप्सूल फॉर्म में जो फ्रूट होते हैं उन्हें हम कहते हैं सिलिक्युआ फॉर्म। और इनका निर्माण होता है बाइकैर्पेलरी सिनकार्पस गाइनोएसियम से, जिनमें कि स्यूडोसेप्टम या कि या फिर जिसे हम रेप्लम कहते हैं वो पाया जाता है। जब यही सिलिक्युआ काफ़ी घना हो जाता है, कंडेंस्ड हो जाता है, तो हम इसे कहते हैं सिलिक्यूला। तो इसके जो फ्रूट हो गए वो क्या हो गया, सिलिक्युआ या सिलिक्यूला। नेक्स्ट है floral formula. Floral formula में एक ऐसे होते हैं ई ब्रैक्टिएट होते हैं और मोस्टली एक्टिनोमार्फिक होते हैं। नीचे हमने बनाया है उनके लिए जो ई ब्रैक्टिएट होंगे और कैसे होंगे, जाइगोमार्फिक होंगे, यानी कि candytuft. नीचे candytuft है, ऊपर बाकी सभी mustard family के बाकी सभी प्लांट हैं। बाईसेक्सुअल होते हैं, सभी बाईसेक्सुअल होंगे। ओके, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है इसकी बात करें कैलिक्स की। कैलिक्स कैसा होता है, टू प्लस टू के फॉर्म में होता है। कैसे, कितनी संख्या होती है, टू प्लस टू के फॉर्म में होता है। उसके बाद कोरोला की बात करें तो कोरोला की संख्या फोर होती है, सी फोर। ठीक है, अब हम बात करें अगर एंड्रोएसियम की, तो एंड्रोएसियम क्या था, टू प्लस फोर था। एंड्रोएसियम क्या था, टू प्लस फोर था। उसके साथ ही जो गाइनोएसियम था वो क्या था जी, इसमें टू था। गाइनोएसियम क्या था, तो दो था, और दोनों कैसे थे, सिनकार्पस थे। कैसे थे, सिनकार्पस। और साथ में जो गाइनोएसियम वो कैसा है, ओवरी इसकी सुपेरियर है। ठीक है, आ गया समझ में। बाइकार्पेलरी है और सिनकार्पस है। जब सिनकार्पस होता है तो इसे एक ब्रैकेट में कर देते हैं, और बाइकार्पेलरी है इसलिए इसकी संख्या हमने यहाँ पर दो रखी है, और ओवरी सुपेरियर है इसलिए नीचे हमने अंडरलाइन किया है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं इसके floral diagram को। अब हम बात करें कैलिक्स की, तो यहाँ पर कैलिक्स की संख्या आप देख रहे हो फोर है। ठीक है, टू प्लस टू के रोल में है। यहाँ पर देख रहे हो ये बाहर वाला पार्ट है। ठीक है, ये बाहर वाले टू और ये भीतर है। ठीक है, दो बाहर होते हैं और दो भीतर होते हैं। तो जो इसको क्या कहते हैं हमने, पॉलीसेपलस है, और साथ में क्या है, पॉलीसेपलस है, और दो रोल में है, दो बाहर दो भीतर। ठीक है, इसके बाद अगर कोरोला को देखो तो यहाँ पर फोर है, टेट्रामेरस होता है ना, तो यहाँ पर फोर है। पॉलीपेटलस होता है, टेट्रामेरस होता है, तो यहाँ पर देख लो एक ही रोल में है। एक कैसे है, एक ही रोल में है, और फॉर्म कैसा है, क्रूसीफॉर्म है, यूं यूं। ठीक है, ये कैसा हो गया, क्रूसीफॉर्म हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है, इसकी बात करें हम एंड्रोएसियम की, तो एंड्रोएसियम की संख्या क्या थी, टू प्लस फोर थी। क्या थी, टू प्लस फोर। दो बाहर हैं और छोटे हैं, अंदर चार हैं और बड़े हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है चार अंदर हैं और यहाँ पर दो बाहर हैं। ठीक, इसके बाद हम बात करें गाइनोएसियम की।
यहाँ हम देख रहे हैं गाइनोएसियम कैसा है, बाई कार्पेलरी है, ठीक है। यहाँ पर कार्पेल्स की संख्या दो है। इसी तरह बाई लॉक्यूलर है, बीच में आपको देख रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर स्यूडो सेप्टम का फॉर्मेशन हुआ है। इसके साथ ही यहाँ पर हमें देख रहे हैं कि जो ओव्यूल है वह जुड़े हुए हैं बाहर की भित्ति से, तो ये क्या हुआ, पेरिएटल प्लेसेंटेशन हो गया यहाँ पर, ठीक है, समझ में आ गया। अगर हम वेजिटेबल्स की बात करें तो वेजिटेबल्स में क्या आ जाते हैं, brassica compestris, ठीक है। brassica compestris जो है इसका जैसे सरसों का साग जो बनता है, ठीक है, तो brassica compestris हो गया। अब ब्रासिका, अगर हम सिर्फ ब्रासिका की बात करें तो brassica compestris में आ जाती हैं तेल, ठीक है, तेल आ जाता है brassica compestris में, और साथ में कुछ सब्जी जैसे साग बनते हैं, इसकी पत्तियों के साग ही बनते हैं और कुछ नहीं है। उसके बाद ब्रासिका ओलेरेसिया की बात करें तो इसमें गोभी आ जाती है। brassica ओलेरेसिया में क्या आती है, गोभी आती है। अब इसकी बहुत सारी वैरायटीज हैं। brassica ओलेरेसिया वैरायटीज इसकी बोट्राइटिस में आ जाती है फूल गोभी, ठीक है। brassica ओलेरेसिया वैरायटी कैपिटाटा इसमें आ जाती है पत्ते गोभी या बंद गोभी जिसे कहते हैं। इसके बाद brassica ओलेरेसिया इसकी वैरायटी कालोरापा, इसमें आ जाते हैं नॉल नॉल या गंध गोभी। गंध गोभी की खास बात जो होती है वो होती है इसकी जो ऐसे पाए जाते हैं बंद गोभी कुछ यूं इस फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इसके बाद ब्रासिका रापा, ठीक है, ये हो गई गोभी की वैरायटीज, ठीक है। brassica compestris यानी तेल की बात हो गई, ब्रासिका रापा यानी सलजम, ठीक है, ब्रासिका रापा यानी सलजम। इसके साथ फेरेनस सैटाइवस, फेरेनस सैटाइवस यानी कि मूली या रेडिश, ठीक है। ऑयल्स की बात करते हैं तो देखिए जो ऑयल्स के brassica compestris जो है, brassica compestris इसका यूज क्या होता है, कोलजा या सरसों का तेल, जो हमारे घरों में सरसों का तेल होता है वो brassica compestris हो गया, ठीक है। ब्रासिका नेपस और brassica compestris, अब brassica compestris की जितनी भी वैरायटीज आती हैं ना, ब्रासिका की जो वैरायटीज हैं वे आ जाती हैं इसमें, तेल आते हैं इसमें, ठीक है। तो जैसे कि brassica compestris वैरायटी टोरिया, ठीक है, इसमें इंडियन रेप ऑयल या तेल तोरिया आता है। ब्रासिका जंसिया, ठीक है, ये राई होता है जो हम तड़का लगाते हैं वो वाली राई। ब्रासिका अल्बा या ब्रासिका निग्रा, ये वाइट मस्टर्ड और ब्लैक मस्टर्ड, इसमें ब्लैक मस्टर्ड राई भी इसमें आ जाती है, काली राई। इसके बाद यूका सेटाइवा, इसमें टेरामीरा ऑयल आ जाता है, ठीक है।